भारत का नमबर बन मोटिवेशनल चैनल डिजिटल मज़ा को सब्सक्राइब करें आपने ये कई बार सोचा कि मैं काम करूँगा या फिर मैं सुबा उटकार पढ़ूँगा लेकिन पढ़ने का जब बक्त आया तो आपने पढ़ाई नहीं की फिर सोचा कि चलो यार रात को पढ़ेंगे और पूरी रात पढ़ेंगे फिर रात हुई तो आपको नीद आने लगी और आप सो गए अब सोचो कि तुम्हारी अपने जिंदगी में कितने दिन ऐसे होंगे जिसे तुमने पूरी तरफ बरवात किया जब हम अपनी जिंदगी में कुछ खौब देखते हैं कि मुझे कुछ ऐसा करना है जिसे जिंदगी में किसी नहीं किया हो अगर पढ़ाई करनी है तो इतनी करनी है कि मेरे इतना मारक्स किसी का ना हो सारा खेल वक्त का है दोस्त एक इंसान अपने जीवन में काम्याव हो जाता है सिर्फ और सिर्फ वक्त का सही इस्तमाल करने से और एक इंसान जिंदगी में नाकाम्याव हो जाता है सिर्फ और सिर्फ वक्त का गलब इस्तमाल करने से जो इंसान टाइम को अपने हिसाब से चलाता है, वो टाइम को वेस्ट नहीं करता है, और ये बात सब को पता है कि टाइम को वेस्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी करते हैं, जब एक किर्केटर शॉट मारता है न, तो उसमें सबसे खास बात होती है टाइमिंग, अगर एक सिकंड भी लेट हो गया न, तो वो विट हो सकता है, और अगर एक सिकंड पहले भी खेल गया न, तो भी विट हो सकता है, शॉट तभी करेक्ट हो सकता है, जब वो टाइमिंग से खेले, विल्कुल वैसा ही हमारी ये जिंदगी है, आपको पता है कि ये टाइम हमारे तुम क्या कर सकते हो तुमारा अंदर कितनी काभियत है तुम कितना पढ़ सकते हो पता है अगर तुम ऐसे ही बहाने बनाते रहना टाइम पास करते रहना तो एक दिन रोग वक्त के लिए कि यार मेरे पास तो वक्त ही नहीं है काश मेरे पास वक्त होता तो मैं बहुत बढ़त काश मेरे पास वक्त होता तो मैं ये करता, मैं वो करता ऐसे करता, वैसे करता आपको अपने से एक कोश्चन करना है कि मेरी उम्र करीब 20 साल के हो गए है लेकिन मैंने अपनी जिंदिगे में कुछ बड़ा क्यों नहीं किया तब जवाब आएगा और वही जवाब आपके सीने में आग लगा दी देखो वक्त ऐसी चीज है न कि तुम उससे पंगा नहीं ले सकते अगर वक्त पर बदल गए तो बहुत अच्छा है लेकिन अगर वक्त ने बदल दिया न तो बहुत पस्ताओगे तो जाओ, पढ़ो, don't waste your time बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो वक्त दिखाई नहीं देता, पर दिखाई बहुत कुछ देता है डूब कर मेहनत करो अपने आज पर कल जब उबरोगे, तब सबसे अलग निखरोगे जब समय का तमाचा पढ़ता है न, तो कोई फकीर तो कोई बातसा बन जाता है